जहां सापो को देखकर हर किसी के पेरो तले जमिन खिसक जाती है लेकिन कुछ ऐसे भी लोग होते हैं जो सापो को पकड़ने में बिल्कुल भी नहीं जिजगते लिहाजा बेमे तरह में नियाया पार निवासी दिली प्यादव नामक एक वेक्ती है जो बिना डरे जहरिले सापो को पकड़ लेता है बता दें कि दिली प्यादव लगभग 20 वर्षों से लोगों के घर बारी दुकान से सर्प को पकड़ जंगल में छोड़ देते हैं इसी तरह लोगों को धीरे धीरे पता चलता गया लोगों को जानकारी होती गई कोई भी सर्प को दिली बिना डर भै के पकड़ लेता है इतने लंबे समय से सर्प को पकड़ते आ रहे हैं कि लोगों को इनके बारे में पुरी जानकारी मुबाइल नंबर पर मिल चुकी है जैसे इनके पास कोई फोन करे या बुलाने आते हैं तुरंत उनके साथ सर्प को पकड़ने चले जाते हैं और जहां बीच सर्प रहता है तुरंत पकड़ कर ले जाते हैं और उसे जंकल में छोड़ देते हैं दिली प्यादव ने सर्प पकड़ने का तंत्र मंत्र विद्या सीगे हुई है, इसके साथ उनके पास जहर निवारन जड़ी रखी हुई है। जहरीले साप को पकड़ कायू की जिंदेगी बचाने का काम कर है दिलीप के परिवान ने पाशद रिता पांडे सीमो होरिशनी ठाकूर एवं कलिक्टर से कुछ समय पहले पत्र के माध्यम से सयो की मांग रखी थी। पहुझ दोले के हम है नवा गाउं है पुर्मुरी नवा गाउं। पकड़ा था साप? यह कम से कम 20-25 साल हो गया। तो साप काटे से कुछ आपलो कुछ होते नहीं हों? कुछ नहीं हो है। 36 गड़ के बेब मतरा से मोहन पतेल की रिपोर्ट